नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
रामनवमी को लेकर Ranchi पुलिस ने किया फ्लैग मार्च, 3000 फोर्स तैनात। रामनवमी को लेकर राजधानी Ranchi में फ्लैग मार्च किया गया। मेन रोड में एसएसपी किशोर कौशल के नेतृत्व में पुलिस जवानों ने फ्लैग मार्च किया। मेन रोड में फ्लैग मार्च में एसएसपी, डीसी, सिटी एसपी, ग्रामीण एसपी के अलावा कोतवाली डीएसपी, सिटी एसपी और अन्य कई थाना प्रभारी और पुलिस के जवान मौजूद थे। बता दें, रामनवमी पर्व को लेकर पुलिस की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। Ranchi में पर्व के दौरान किसी को कोई परेशानी नहीं हो, पुलिस इसका विशेष ध्यान रख रही है। सुरक्षा की दृष्टि से 3000 पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। एसएसपी ने लोगों को शांति के साथ रामनवमी पर्व मनाने की अपील किया है। साथ ही कहा है कि Ranchi पुलिस असामाजिक तत्वों पर नजर रख रही है। पर्व को लेकर अफवाह फैलाने वालों या भड़काऊ कार्य करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। लातेहार में चना गुड़ खाने से 150 लोगों की बिगड़ी तबीयत। लातेहार जिले के चंदवा में सरहुल पर प्रसाद के रूप में मिले चना गुड़ खाने से चेटर और सासंग पंचायत के करीब डेढ़ सौ लोग बीमार पड़ गए। गांव में अफरा तफरी मचने के बाद मेडिकल टीम ने पीड़ितों का उपचार किया है। कई लोगों का चंदवा सीएचसी और लातेहार सदर अस्पताल में भी इलाज किया गया है। दो लोगों को बेहतर इलाज के लिए Ranchi के रिम्स में भी रेफर किया गया है। बता दें, मिली जानकारी के अनुसार सरहुल पर चेटर और सासंग पंचायत के सैकड़ों लोग दामर शक्ति खुट्टा स्थल पहुंचे थे। पर्व के बाद सभी को चना गुड़ दिया गया था। इसके बाद सभी घर वापस आ गए। शनिवार की अहले सुबह से कई लोगों को उल्टी, दस्त और बुखार आने लगा। पीड़ितों ने ग्रामीण चिकित्सा से उपचार कराया। शनिवार के दोपहर तक मरीजों की संख्या बढ़ती चली गई और रविवार को स्थिति विकराल हो गई। Jharkhand में बेरोजगारों को अप्रैल से मिलेगी प्रोत्साहन राशि। Jharkhand के बेरोजगारों के लिए खुशखबरी है। बता दें, बेरोजगारों को कौशल प्रशिक्षण के साथ साथ तीन महीने तक रोजगार नहीं मिलने पर प्रोत्साहन राशि देने की योजना राज्य सरकार लाई है। एक साल तक यह प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। बजट में भी इसका ऐलान किया गया है। दरअसल Jharkhand सरकार की आधिकारिक वेबसाइट द्वारा जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत चार अलग अलग प्रावधान किए गए हैं। तीन पूर्व संचालित हैं, जबकि चौथी योजना कौशल विकास ट्रेनिंग के रूप में जल्द ही शुरू की जाएगी। अप्रैल से इसकी शुरुआत होने की संभावना है। बता दें, Jharkhand के अस्सी प्रखंडों में इस योजना के तहत कौशल विकास केंद्र खोले जाएंगे, जहां बेरोजगार युवकों को तकनीकी ट्रेनिंग दी जाएगी। यानी ट्रेनिंग के बाद अगले तीन महीने तक रोजगार नहीं मिला तो सरकार प्रति माह पच्चीस सौ रुपये प्रोत्साहन राशि देगी। यह एक साल तक मिलेगा।
Ranchi सदर अस्पताल के नए भवन का उद्घाटन नहीं पहुँचे मंत्री। आखिरकार पंद्रह साल के बाद सदर अस्पताल का वनवास खत्म हो गया है। बता दें, मंगलवार को अत्याधुनिक सेवाओं से लैस सदर अस्पताल के नए भवन का उद्घाटन किया गया। उद्घाटन समारोह का समय सुबह साढ़े ग्यारह बजे तय किया गया था, जिसके बाद में बदलकर दोपहर एक बजे निर्धारित किया गया। उद्घाटन समारोह में सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, सांसद संजय सेठ और Ranchi के विधायक सीपी सिंह को आमंत्रित किया गया था, लेकिन तीनों ने अपने आप को कार्यक्रम से किनारे रखा। बता दें, सीएस डॉक्टर विनोद कुमार और अन्य चिकित्सकों ने औपचारिक रूप से अस्पताल की नई बिल्डिंग का उद्घाटन किया है। Civil surgeon doctor Vinod Kumar ने कहा है कि मरीजों के लिए अत्याधुनिक सुविधा से लैस बिल्डिंग का उद्घाटन किया गया। यहाँ ब्लड कैंसर से ग्रसित मरीजों के इलाज की व्यवस्था की गई है। Jharkhand में रद्द किए जाएँगे दो लाख छत्तीस हज़ार राशन कार्ड। Jharkhand में दो लाख छत्तीस हज़ार राशन कार्ड रद्द किए जाएँगे। जांच में इनके फर्जी होने की पुष्टि हुई है। जांच में पता चला है कि पिछले कई वर्षों से दो लाख छत्तीस हज़ार फर्जी राशनधारी राशन का उठाव कर रहे थे। इसकी वजह से फ्री राशन योजना का लाभ जरूरतमंद लाभुकों को नहीं मिल पा रहा था। जांच में सामने आया है कि पूर्वी सिंहभूम में सर्वाधिक पैंतीस हज़ार आठ सौ चौंतीस फर्जी राशन कार्डधारी हैं। वहीं छब्बीस हज़ार दो सौ पचासी फर्जी राशन कार्डधारियों के साथ धनबाद दूसरे स्थान पर है, जबकि Ranchi में बाईस हज़ार एक सौ पैंतीस फर्जी राशन कार्डधारी मिले हैं। गौरतलब है कि खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग की ओर से Jharkhand में एक फरवरी से इक्कीस फरवरी तक वन नेशन वन कार्ड के तहत पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा चलाया गया था। पलामू में हाथी के हमले में मारे गए दो किसानों के आश्रितों को चार चार लाख का मुआवजा मिला। पलामू जिले के हुसैनाबाद प्रखंड में गत 15 दिसंबर 2022 को हाथी के हमले में दो किसानों की मौत हो गई थी। घटना के साढ़े तीन महीने बाद मोहम्मदगंज वन विभाग ने इनके आश्रितों को आठ लाख चार चार लाख का मुआवजा दिया है। किसानों के आश्रितों को विभाग के कार्यालय में मुआवजा के चेक प्रदान किए गए। बता दें, हुसैनाबाद के जिला परिषद सदस्य राजू मेहता के प्रयास से आश्रितों को मुआवजा राशि मिल पाई है। मुख्यमंत्री ने स्मार्ट सिटी का किया दौरा। Ranchi में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्मार्ट सिटी का दौरा किया है। यहाँ सीएम द्वारा मंत्री आवास का निरीक्षण किया गया। इस दौरान उनके साथ मुख्य सचिव समेत अन्य पदाधिकारी भी मौजूद रहे। स्मार्ट सिटी में मंत्रियों के लिए आवास के निर्माण कार्य को देखने के बाद मुख्यमंत्री ने पदाधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए। बता दें, Hemant सरकार के मंत्रियों को जल्द ही Ranchi स्मार्ट सिटी में स्मार्ट हाउस मिलेंगे। Ranchi में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्मार्ट सिटी में बन रहे मंत्रियों के आवास और उनके आवासीय परिसर का निरीक्षण कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। Jharkhand के जेलों को हाईटेक बनाने की तैयारी। Jharkhand के जेल अब हाईटेक होंगे। कैदियों की सुविधा में बढ़ोतरी के साथ साथ जेलों को आधुनिक रूप से अपडेट करने की योजना पर काम किया जा रहा है। बता दें, Jharkhand के जेलों को हाईटेक करने की तैयारी चल रही है। साथ ही कैदियों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा मुहैया कराने की व्यवस्था की जा रही है। Jharkhand सरकार ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में कारा से संबंधित योजनाओं के मद में बानवे करोड़ का प्रावधान किया था, जिसे वित्तीय वर्ष 2023-24 में बढ़ाकर 160 करोड़ कर दिया गया है।
राजीव अरुण एक्का दूसरे दिन भी पहुंचे ईडी दफ्तर। सीएम के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का की आज भी ईडी ऑफिस में पेशी हुई है। Ranchi स्थित जोनल ईडी ऑफिस में वो ईडी के सवालों का सामना कर रहे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का से लगातार दूसरे दिन ईडी की टीम पूछताछ कर रही है। सोमवार को लगभग नौ घंटे तक एजेंसी ने राजीव अरुण एक्का से पूछताछ की थी, जिसके बाद राजीव अरुण एक्का को मंगलवार को भी पूछताछ के लिए तलब किया गया था। सीएम के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का सोमवार को ठीक दिन के 11 बजे लगभग एजेंसी के दफ्तर ईडी के सवालों का सामना करने पहुंच गए थे। नीलांबर पीताम्बर शहादत दिवस पर cm Hemant ने दी श्रद्धांजलि। हर साल 28 मार्च को नीलांबर पीताम्बर शहादत दिवस मनाया जाता है। आज ही के दिन सन अठारह सौ उनसठ में अंग्रेजों ने बिना कोई कानूनी कार्रवाई किए उन्हें फांसी दे दी थी। इसी आधार पर पूरे Jharkhand में 28 मार्च को नीलांबर पीताम्बर दोनों भाइयों का शहादत दिवस मनाया जाता है। यह वीर शहीद पलामू जिले के चेमो सानिया गांव के रहने वाले थे। नीलांबर पीताम्बर शहादत दिवस पर Jharkhand के cm Hemant सोरेन सहित कई मंत्रियों ने ट्वीट कर श्रद्धांजलि दी है। Ranchi एयरपोर्ट पर एशियन हॉकी महासंघ के उपाध्यक्ष का स्वागत। भोलानाथ सिंह को एशियन हॉकी महासंघ के उपाध्यक्ष चुना गया है, जिसके बाद वह Ranchi एयरपोर्ट पर पहुंचे, जहां भोलानाथ सिंह का शानदार स्वागत किया गया। बता दें कि कोरिया गणराज्य के मुगयोग शहर में पिछले 24 मार्च को एशिया हॉकी महासंघ के कांग्रेस सह चुनाव का आयोजन किया गया था, जिसमें हॉकी इंडिया के महासचिव सह हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह को एशियन हॉकी महासंघ का उपाध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। रामनवमी को लेकर तीन दिनों के लिए बदला ट्रैफिक व्यवस्था। राजधानी में 30 मार्च को रामनवमी शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इसके लिए ट्रैफिक पुलिस ने रूट तय कर लिया है। 30 मार्च को मेन रोड में दिन के एक बजे से वाहनों के प्रवेश पर रोक है। इस दौरान सुबह आठ बजे से 31 मार्च सुबह छः बजे तक बड़े वाहनों का प्रवेश शहर में बंद रहेगा। इधर रामनवमी की पूर्व संध्या पर विभिन्न अखाड़ों द्वारा झांकी निकाली जाती है। अगले दिन चैती दुर्गा पूजा का विसर्जन भी होता है। इसलिए 29 मार्च को झांकी के कारण शाम चार बजे से 30 मार्च की सुबह छः बजे तक शहीद चौक की ओर से महावीर मंदिर चौक व अपर बाजार महावीर चौक तक तथा किशोरी यादव चौक से महावीर मंदिर चौक की ओर सामान्य वाहनों का प्रवेश बंद रहेगा। साथ ही शाम चार बजे से सुबह छः बजे तक भारी वाहनों का शहर में प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। सभी भारी वाहन रिंग रोड होकर अपने गंतव्य स्थान की ओर जाएंगे। एक अप्रैल से बायोमेट्रिक से हाजिरी अनिवार्य। स्वास्थ्य विभाग में अब अगर कोई बायोमेट्रिक से हाजिरी नहीं बनाता है तो उसका वेतन कट जाएगा। इस संबंध में आदेश का पत्र स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एमजीएम अस्पताल के अधीक्षक को भेजा गया है। एक अप्रैल से बायोमेट्रिक से हाजिरी बनाना अनिवार्य कर दिया गया है। एक अप्रैल से अस्पताल के सभी डॉक्टर, नर्स व अन्य कर्मचारियों को बायोमेट्रिक सिस्टम से हाजिरी बनानी होगी। बता दें, डॉक्टरों की हाजिरी की निगरानी एनएमसी करेगा। अस्पताल परिसर में लगे खराब बायोमेट्रिक सिस्टम को ठीक कराया जा रहा है।
धनबाद में 12 अप्रैल से बच्चों को मीजिल्स रूबेला का लगेगा टीका। धनबाद जिले में 12 अप्रैल से मीजिल्स रूबेला एमआर टीकाकरण महाअभियान की शुरुआत होगा। एक माह में 9 से 15 वर्ष के आठ लाख तेरह हज़ार तीन सौ छः बच्चों को एमआर टीका देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। कोर्ट रोड स्थित अपने कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में महाअभियान की जानकारी देते हुए सोमवार को civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने बताया है कि चरणबद्ध तरीके से महाअभियान के तहत बच्चों को एमआर टीका दिया जाएगा। शुरुआत के पहले दो सप्ताह निजी व सरकारी स्कूल में अभियान चलाते हुए 9 से 15 वर्ष के सभी बच्चों को टीका दिया जाएगा। इसके अगले चरण में उन बच्चों को टीका देने का लक्ष्य है जो स्कूल से ड्रॉप आउट हैं या किसी कारणवश पढ़ाई नहीं कर पा रहे, उन बच्चों तक पहुंच कर टीका दिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.